क्या अब PF Members को पचास हजार रुपए की जगह एक लाख रुपए मिलेंगे? क्या PF Members को अब उनके pf का पैसा दुगना मिलेगा? पूरी की पूरी कंप्लीट जानकारी इसी वीडियो में आप सभी PF Members को देने वाला हूं। नमस्कार दोस्तों, अभी फिलहाल में ही epfo ने pf में pf के पैसे को निकालने को लेकर एक नया अपडेट किया है, एक लेटेस्ट अपडेट किया है और उसी को लेकर epfo ने एक नया सर्कुलर भी जारी किया है भाई, जिसको लेकर PF Members काफी ज्यादा कंफ्यूज हैं। लोग पता नहीं क्या क्या अफवाह फैला रहे हैं, pf का पैसा दुगना मिलेगा, पचास हजार की जगह एक लाख मिलेंगे। मतलब भैया बहुत जरूरी वीडियो ये आप सभी PF Members के लिए होने वाली है। अब यहाँ पर आप देखिए सर्कुलर की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुके हैं। यहाँ पर बारह नंबर सर्कुलर है, यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। ये आप देखिए सर्कुलर क्या है, एक बार पढ़ना ध्यान से, मैं आपको पढ़ के बता रहा हूँ। यहाँ पर लिखा है, ये आप देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है Enhancement, जी हाँ, enhancement in the existing eligibility limit of 68J claims for auto claim processing from पचास हजार टू एक लाख। अब यही PF मेंबर कंफ्यूज हैं कि ये पचास हजार क्या है, एक लाख क्या है और ये 68J क्या है। अब देखिए सबसे पहले मैं आपको सब कुछ बिल्कुल अच्छी तरीके से समझाने के लिए जो 68J का मतलब क्या होता है ये मैं आपको बताता हूं। तो यहां पर आप देख सकते हैं 68J के आ, जो मैंने आप कह सकते हैं ना एक पीडीएफ मैंने खोल ली है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, यहां पर आप देखिए मैंने यहां पर ओपन कर लिया 68J। 68J क्या होता है मैं आपको बताता हूं। 68J होता है advance from the fund for illness in certain cases, मतलब कि pf का एडवांस पैसा निकालने के लिए जो हम इलनेस पैरा सिलेक्ट करते हैं उसमें हम कितना पैसा निकाल सकते हैं कम से कम, या हमारी मतलब आप समझ रहे हो ना कि हम अगर इलनेस के लिए एडवांस फॉर्म भरेंगे तो कितना पैसा हमारे pf में आएगा, कितना पैसा हमारे बैंक अकाउंट में आएगा, पास कितना होगा, क्लेम सेटल कितना होगा, इस रूल को 68J कहते हैं। अब यहां पर आप देखिए, सबसे पहले मैं आपको अच्छे से समझा देता हूं। यहां पर देखिए कि अगर आप एडवांस पैसा निकालोगे इलनेस के लिए तो यहां पर आपका कितना पैसा आएगा, या तो आपकी सिक्स मंथ की बेसिक वेजेस एंड डीए, यानी आपकी छह महीने की सैलरी आ जाएगी बेसिक प्लस डीए का, यानी मान लीजिए आपकी सैलरी बारह हजार रुपये तो ट्वेल्व सिक्स या सेवेंटी टू, बहत्तर हजार रुपये आपके pf में आ जाएंगे। या फिर नीचे की तरफ employee share with interest whichever is least, या फिर आपका एम्प्लॉय शेयर आ जाएगा, ठीक है ना, विद इंटरेस्ट। अब देखिए इसमें भी एक फर्क है, फर्क क्या है, विच एवर इज लीस्ट, मतलब कि या तो यहां पर आप देखिए या तो आपकी छह महीने की बेसिक सैलरी आएगी बेसिक प्लस डीए, या आपका एम्प्लॉय शेयर विद इंटरेस्ट आ जाएगा। अब इनमें से वही पैसा आएगा जो कम होगा, जैसे कि आपकी छह महीने की सैलरी बहत्तर हजार रुपये बन रही है और आपका जो एम्प्लॉय शेयर है विद इंटरेस्ट वो बन रहा है नब्बे हजार रुपये, तो इसमें से जब आप अप्लाई करोगे तो आपके बहत्तर हजार रुपये ही आएंगे। मतलब दोनों में से जिनकी कैलकुलेशन कम बनेगी, लेस बनेगी, विच एवर इज लीस्ट, तो वो पैसा आपके बैंक अकाउंट में आएगा जब भी आप एडवांस क्लेम करोगे इलनेस को सिलेक्ट करके। समझ आ गया यहां तक तो आप लोग को। अब देखिए जो जरूरी चीज है जहां पर PF Members कंफ्यूज हैं इस सर्कुलर को लेकर, ये मैं आपको बताता हूं, कंफ्यूजन दूर करता हूं। तो यहां पर मैं आपके सामने सर्कुलर की पीडीएफ ओपन कर लेता हूं। अब यहां पर आप देख सकते हैं सर्कुलर की पीडीएफ है वो मैंने ओपन कर लिया है। आपको बिल्कुल अच्छे से समझाऊंगा और लोग पता नहीं क्या क्या जानकारी दे रहे हैं, मैं आपको केवल सटीक जानकारी दूंगा जो काम की जानकारी है। ध्यान से सुनना भैया। सर्कुलर कब जारी किया गया? सर्कुलर जारी किया गया है सोलह अप्रैल 2024 को, ठीक है। किन के लिए जारी किया गया है? To all ACC मतलब जितने भी हमारे pf ऑफिसर, जोनल ऑफिसर्स हैं, हेडक्वार्टर्स हैं, सबको ये जारी किया गया है। अब सब्जेक्ट क्या है, जारी क्यों किया गया है, ये ध्यान से सुनिएगा। Subject enhancement in the existing eligibility limit of 68J claims for auto claim processing from पचास हजार टू एक लाख रिगार्डिंग। आप देखिए 68J का मैंने आप लोगों को मतलब बता दिया। अब यहां पर आप देखिए कि यहां पर यहां बताया जा रहा है कि enhancement in the existing eligibility limit of 68J, मतलब कि जो पुरानी लिमिट थी हमारी, आ, 68J की, उसको बढ़ा दिया गया है, यानी इनहेंस कर दिया गया है। कितने से लेकर, यहां पर आप देखिए ऑटो क्लेम प्रोसेसिंग को पचास हजार से लेके एक लाख रुपए तक कर दिया है, मतलब कि बढ़ाकर ऑटो क्लेम प्रोसेसिंग को 68J के तहत पचास हजार से बढ़ाकर एक लाख रुपए कर दिया गया है। 68J मैंने आपको बता दिया क्या होता है। अब यहां पर एक वर्ड लोगों को pf मेंबर को समझ नहीं आ रहा, ऑटो क्लेम प्रोसेसिंग फ्रॉम पचास हजार टू एक लाख, ये क्या है? अब मैं आपको समझाता हूं ऑटो क्लेम प्रोसेसिंग क्या होता है। अब देखिए दोस्तों, ऑटो क्लेम प्रोसेसिंग मतलब क्या, मैं आपको अच्छे से समझाता हूं। अब देखिए epfo ऑफिस ने यानी epfo डिपार्टमेंट ने कोरोना काल, जब मतलब जब कोरोना चल रहा था ना, जब अपने कुछ pf ऑफिसेज में ये एक नई, आ, फैसिलिटी ऐड करी थी ऑटो क्लेम प्रोसेसिंग, मतलब एक नया अपडेट किया था। इसका मतलब ये होता है कि मतलब कि जो भी आप फॉर्म भरोगे ना, अपना pf का एडवांस का पैसा निकालोगे, तो वो जो पैसा है वो जल्दी जल्दी आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगा ऑटो क्लेम प्रोसेसिंग के तहत। मतलब एक नई चीज ऐड की गई थी ऑटो क्लेम प्रोसेसिंग। इसका केवल यही मतलब क्या थी, जो भी pf Members अपना pf का एडवांस पैसा अप्लाई करते हैं वो पैसा उनके बैंक अकाउंट में जल्दी जल्दी आ जाए, क्लेम सेटल जल्दी जल्दी हो जाए। अब मैं आप लोगों को बता दूं कि ये अपडेट सभी pf ऑफिसेज में नहीं किया गया था, कुछ ही pf ऑफिसेज में किया गया था। मेरी नजर में जैसे कि एक अहमदाबाद का pf ऑफिस है और एक अपना नोएडा का pf ऑफिस है, जहां पर अगर आप क्लेम का फॉर्म भरते हो, मतलब एडवांस क्लेम भरते हो इलनेस के तहत, तो आपका मात्र एक दिन में ही क्लेम सेटल हो जाता है और दूसरे दिन ही जो पैसा है वो आपके बैंक अकाउंट में आ जाता है। मतलब ऑटो क्लेम प्रोसेसिंग मतलब जो पैसा है वो आपके बैंक अकाउंट में बहुत जल्दी आ जाएगा। और ये अपडेट सभी pf ऑफिसेज में नहीं किया गया था, कुछ ही pf ऑफिसेज में किया था, जिसमें से दो के बारे में मुझे पता है। अब एक चीज देखिए, अभी नॉर्मल pf ऑफिसेज में कैसे पैसा आता है मैं आपको बताता हूं कैसे पैसा आता है। कि जब भी आप अपने pf का क्लेम करते हो तो वहां पर सबसे पहला प्रोसेस क्या होता है, भैया pf का जो क्लेम है वो ऑनलाइन सबमिटेड एट पोर्टल दिखाता है, एक स्टेप हो गया। दूसरा, उसके बाद वो अंडर प्रोसेस में जाता है, ठीक है, अंडर प्रोसेस में जाने के बाद क्लेम सेटल होता है। क्लेम सेटल होने के बाद कहीं जाके जो पैसा है वो आपके बैंक अकाउंट में आता है। समझ आया आप लोगों को? अब इस प्रोसेस में लगता है कम से कम 10 से 15 दिन का टाइम, मतलब एक लंबा समय लग जाता है। लेकिन वहीं पे जिन जिन pf ऑफिसेज में ये ऑटो क्लेम वाली फैसिलिटी अवेलेबल है वहां पर पैसा मात्र 1 से 2 दिनों के अंदर ही आ जाता है आपके बैंक अकाउंट में। ऑटो क्लेम मतलब समझ आ गया। अब देखिए यहां पर जो मेन अपडेट वो ये किया गया है कि जहां पर ऑटो क्लेम प्रोसेसिंग की सुविधा उपलब्ध है जिन pf ऑफिसेज में, वहां पर उस 50,000 की लिमिट को बढ़ा के 1 लाख कर दिया है। मतलब कि पहले हम अगर क्लेम करते थे तो हमारा जो ऑटो क्लेम प्रोसेस में कब आएगा, मतलब पचास हजार रुपए तक अगर हम pf का पैसा एडवांस क्लेम करेंगे तो वो हमारा ऑटो क्लेम प्रोसेस के तहत जल्दी ही पैसा हमारे बैंक अकाउंट में 1 से 2 दिन के अंदर आ जाएगा। लेकिन यहां पर अपडेट केवल ये है कि अब उस लिमिट को बढ़ाकर 1 लाख रुपए कर दिया है, 50,000 से बढ़ाकर 1 लाख रुपए कर दिया है। अब दुख की बात यह है कि ये सभी pf में नहीं है। ऑटो क्लेम प्रोसेस की सुविधा सभी pf ऑफिस में है ही नहीं, कुछ pf ऑफिस में है जहां पर जो पैसा वो जल्दी आता है। तो मेरी epfo से एक हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि भैया ये वाली जो ऑटो क्लेम प्रोसेस की सुविधा है ना प्रोसेसिंग की, ये सभी pf ऑफिस में अप्लाई कर दीजिए जल्दी जल्दी, ताकि pf Members का जो पैसा है वो फटाफट उनके बैंक अकाउंट में आ जाए। ये बहुत ही अच्छा काम होगा। तो अगर आपका भी कोई pf ऑफिसर, अगर जो भी हमारी वीडियो देख रहे हैं वो भी अगर उन्होंने कभी नोएडा pf ऑफिस का उनका हो या फिर हमारा अहमदाबाद का हो और उनका जल्दी पैसा आ गया हो, तो मुझे एक बार कमेंट बॉक्स में कमेंट करना आपको ये ऑटो क्लेम प्रोसेस वाली जो सुविधा है ये कैसी मिली। तो मैंने आपके पूरे के पूरे डाउट क्लियर कर दिए, सब कुछ बिल्कुल अच्छी तरीके से समझा दिया। तो आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।